नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Legal Sahaayta में। दोस्तों, एक मरा आदमी अपने लिए चार आदमी इकट्ठे कर सकता है, तो आप तो फिर जिंदा हैं। 21 दिनों में कैसे बने करोड़पति, कैसे दो महीने के अंदर लें 10 करोड़ का बंगला, कैसे एक महीने के अंदर आप घूमे पूरा यूरोप। दोस्तों, कुछ ऐसी ही चीज़ें आपके रिश्तेदार, आपके मित्र आपके पास प्लान्स लेके आते हैं। वो आपसे कहेंगे कि भाई साहब केवल पाँच मिनट के लिए आप मेरे से मिल लीजिए, हमें आपसे कुछ काम है। और यह कह के वो आपके पास आते हैं और आपको एक प्लान समझाते हैं कि हम तो एक बिजनेस प्लान डिस्कस करने के लिए आए हैं। शुरुआती दौर में तो आपको ऐसा लगता है कि शायद ये कुछ नया काम इन्होंने शुरू किया होगा और उसका बिजनेस प्लान डिस्कस कर रहे हैं और शायद कोई अच्छी बात जो आपके काम की है इसमें डिस्कस की जाएगी। पर दोस्तों, वहीं से स्टार्ट होता है मल्टी लेवल मार्केटिंग की स्कैम का पहला स्टेप। आपको इतना लालच दिया जाता है, इतना लालच, इतने सपने दिखाए जाते हैं शेख चिल्ली के कि आपको ऐसा लगता है कि वाह, मैं तो शायद घर में बैठे-बैठे थोड़े से पैसों से करोड़पति बन जाऊंगा। ऐसे ऐसे उदाहरण आपके सामने रखे जाएंगे कि आपको दो मिनट के लिए आप भूल जाएंगे कि शायद आप अपने घर में ना बैठ के किसी बहुत बड़े महल में बैठे हुए हैं। तो दोस्तों, ये है मल्टी लेवल मार्केटिंग का पहला स्टेप और मैं आज आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि मल्टी लेवल मार्केटिंग किसे कहते हैं, वो नेटवर्किंग क्या है जिसकी कि इसमें बात की जाती है, वो प्रोडक्ट क्या है जिसकी कि इसमें बात की जाती है, जिसके सहारे आपसे पैसा लूट कर औरों को बांट दिया जाता है और आपको भी उस स्कैम का हिस्सा बना दिया जाता है। और इस तरीके के भारत के अंदर जो हुए फ्रॉड हैं उनके बारे में भी आज मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। तो दोस्तों भूलना नहीं, पूरा वीडियो देखिएगा शुरू से लेके एंड तक। दोस्तों अब मैं आता हूं मुद्दे की बात पर। दोस्तों आपने अक्सर देखा होगा कि आपके नोन, आपके परिवार वाले, आपके दोस्त, क्योंकि इसके अंदर शिकार भी अपने नोन ही बनाते हैं, अननोन व्यक्ति कभी भी आपको इसका शिकार नहीं बनाएगा, क्योंकि वो खुद इसका शिकार बन चुके होते हैं और उनको आगे शिकार ढूंढने होते हैं कि हम तो शिकार बन गए, हम अपने शिकार कहाँ से ढूंढें। तो दोस्तों होता क्या है, वो आपके पास आते हैं और आपके पास एक बहुत ही सुंदर ब्रोशर आपको दिखाया जाता है कि देखिए ये आदमी था, ये बहुत गरीब था, फिर इसने इस जो है मल्टी लेवल मार्केटिंग के अंदर पार्टिसिपेट किया, इसने नेटवर्किंग करी और ये आज जो है इतने करोड़ रुपए कमा रहा है, एक दिन के एक लाख रुपए इसके अकाउंट में आते हैं, हम इसकी अकाउंट डिटेल आपको दिखा देंगे। आपको समझ नहीं आता कि आखिर क्या बात कर रहा है। फिर आप कहते हैं कि अच्छा अच्छा मुझे बताइए कि इसमें क्या है, मुझे क्या करना है। फिर आपको समझाएंगे कि देखिए आपको अपने नीचे एक चेन क्रिएट करनी, एक पिरामिड बनाना है, बट वो पिरामिड बनेगा कैसे? इसके लिए सबसे पहले वो आपको अपना मॉडल समझाते हैं कि आपको एक अमाउंट, वो अमाउंट कोई दस हज़ार रुपये भी हो सकता है, बीस हज़ार से लेके बीस लाख रुपए तक का भी वो अमाउंट हो सकता है। तो वो लोग आपको बोलते हैं कि आप इस अमाउंट को इन्वेस्ट करके हमारे मेंबर बन जाइए और इसकी एवज में हम आपको अपनी कंपनी के कुछ प्रोडक्ट्स देंगे जिसकी की वैल्यू इस अमाउंट से बहुत ज़्यादा होगी। वो सिर्फ एक, एक छलावा होता है दोस्तों।
आपको लालच दिया जाता है ब्यूटी प्रोडक्ट के नाम से, हर्बल प्रोडक्ट के नाम से, आयुर्वेदिक प्रोडक्ट के नाम से, कि आपको दस हज़ार रुपये लगा के हम पचास हज़ार के आयुर्वेदिक प्रोडक्ट देंगे और आप इस चीज़ के मेंबर बन जाएंगे। फिर आपका अगला प्रश्न होता है दोस्तों उनसे कि मुझे फ़ायदा क्या होगा, तो वो आपको समझाएंगे कि आपको कुछ नहीं करना है, आप एक महीने के अंदर तीन लाख रुपए कमा सकते हैं, आप पच्चीस दिन के अंदर तीन लाख रुपए कमा सकते हैं। आपका दिमाग घूम जाता है दोस्तों ऐसे में देखिए कि आखिर वो ऐसा क्या मॉडल है कि जिसमें घर बैठे बैठे मैं इतना पैसा कमा सकता हूं और केवल दस हज़ार इन्वेस्ट करके। तो दोस्तों मल्टी लेवल मार्केटिंग का अगला स्टेप स्टार्ट होता है जब वो आपको ये बताते हैं कि आपको अपने नीचे लोग क्रिएट करने हैं। कैसे क्रिएट करने हैं? तो दोस्तों वो कहते हैं कि आपको अपने नीचे एक मेंबर बनाना है राइट साइड में और एक मेंबर बनाना है लेफ्ट साइड में, जैसे कि इस जो आपकी ये जो एक फोटोग्राफ है इसके अंदर बताया गया है। और फिर क्या होगा कि उसके बाद वो व्यक्ति जो आपके नीचे लेफ्ट और राइट में, वो अपने नीचे दो मेंबर बनाएगा और इस तरीके से ये चेन बनती चली आएगी। और पर मेंबर जब वो इसमें जुड़ेगा तो आपके अकाउंट में या आपके पास दो हज़ार रुपये का, तीन हज़ार रुपये का, चार हज़ार रुपये का, पाँच हज़ार रुपये का आपको चेक मिलेगा। और इस तरीके से आप मेंबर जोड़ते जाइए, चेक मिलता रहेगा, मेंबर जोड़ते जाइए, चेक मिलता रहेगा, मेंबर जोड़ते जाइए, चेक मिलता रहेगा और एक दिन आप जो है करोड़पति हो जाएंगे दोस्तों। सुनने में बहुत अच्छा लगता है दोस्तों, लेकिन दोस्तों ऐसे भारत के अंदर कई फ्रॉड हुए हैं, कई एफ आई आर दर्ज हुई हैं, जिसमें कि मल्टी लेवल मार्केटिंग के जो कंपनी के मालिक थे उनको जेल तक जाना पड़ा है। और तो और दोस्तों उनको नहीं, वो लोग भी जिन्होंने इसके अंदर दूसरे लोगों को बेवकूफ़ बनाकर उनको ज्वाइन कराया और कल को उनका पैसा मर गया। तो दोस्तों ऐसी स्थिति में वो व्यक्ति भी जिम्मेवार है जो दूसरों को इंड्यूस कर रहा है अपना पैसा लगाने के लिए। तो दोस्तों अब आपको ऐसा लगेगा कि इसमें बुरा क्या है। दोस्तों इसमें बुरा कुछ नहीं है, इसमें सिर्फ जो है वो है धोखा। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि इसमें बात करी जाती है नेटवर्किंग की। इसमें किसी प्रोडक्ट को प्रमोट नहीं किया जा रहा, इसमें एक नेटवर्क को प्रमोट किया जा रहा है। और हो क्या रहा है कि एक आदमी के जो दस हज़ार रुपये लगे वो दस हज़ार रुपये लगते ही सभी लोगों में बढ़ जाते हैं और इस तरीके से चेन चलती जाती चलती जाती चलती जाती टॉप टू बॉटम एक पिरामिड बन जाता है। तो दोस्तों हमेशा देखा होगा पिरामिड के सबसे ऊपर क्या होता है, कोन। इस कोन में जो ऊपर बैठा हुआ है दोस्तों उसको संभालने वाला पूरा बेस है, जो पूरा नीचे का बेस है वो इसको संभालता है। पर उस जो नीचे का जो बेस है दोस्तों उसको क्या फायदा, वो तो वो आदमी है, वो आम आदमी है जो इसके अंदर अपना लाखों करोड़ों रुपए लगा चुका है और उसको उम्मीद है कि उसको भी शायद उस पिरामिड वाले व्यक्ति के अनुसार पैसा मिलेगा। पर दोस्तों ऐसा होता नहीं है। लोगों को लालच बनाने के लिए खुद को लोग गिफ्ट दिलवाते हैं, खुद ही कार खरीदते हैं और कंपनी के किसी फंक्शन को ऑर्गेनाइज किया जाता है और बोला जाता है कि देखिए इस आदमी ने इतना मेहनत करी है, इतने नेटवर्क को जोड़ा है और इनको हम कार गिफ्ट कर रहे हैं। ये तरीका होता है बेवकूफ़ बनाने का।
और ऐसे में क्या होता है कि आप परेशान होते हैं, आप एक कुछ सेकेंडरी कोई साइड बिजनेस करना चाहते हैं और आप पहले एक छोटा अमाउंट, फिर उसके बाद एक थोड़ा बड़ा अमाउंट, फिर उस थोड़ा बड़ा अमाउंट, और इस तरीके से पैसा इसके दलदल में, इस अंधे कुएं में झोंकते चले आते हैं। और जो इसके अंदर रियल बेनिफिशरी हैं, जो लोग ऊपर बैठे हुए हैं, वो आपके पैसा उनके पास जमा होता चले जाता है और एक दिन ये बिजनेस अचानक से एक फ्रॉड के तहत बंद कर दिया जाता है। क्योंकि दोस्तों इसमें कुछ डेवलपमेंट तो हो ही नहीं रहा ना, बिजनेस तो कोई आगे बढ़ नहीं रहा, प्रोडक्शन तो कोई हो नहीं रहा है, तो ये पैसा बेसिकली जाएगा कहां? क्योंकि इन्वेस्ट तो हो नहीं रहा है, ये तो बढ़ जा रहा है। और दोस्तों आपको पता होगा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, जब तक आप किसी बिजनेस में इन्वेस्ट नहीं करेंगे तो रिटर्न कहां से आएगा? और इसके अंदर कुछ भी इन्वेस्टमेंट हो नहीं रही है। आपकी तरफ से आपने इन्वेस्ट किया और आपका पैसा आपके ऊपर वाली चैन को चला गया, आपके नीचे वाले जो लोग बन रहे हैं उनका पैसा आपको भी मिला, थोड़ा बहुत थोड़ा ऊपर चला गया, लेकिन अल्टीमेटली इसमें कुछ भी ग्रोथ नहीं हुई। और जिन प्रोडक्ट्स की बात करी जा रही है दोस्तों, उन ऐसे कई कंपनीज के अगेंस्ट जो है फ्रॉड के मुकदमे दर्ज हो चुके हैं। बताया गया है कि सौ रुपए की चीज को नौ हजार रुपए में दिया गया, ये बता के कि ये तो बड़ा ही हर्बल प्रोडक्ट है। जब उसकी क्वालिटी जांच हुई तो पता चला कि ये तो पूरा का पूरा फ्रॉड था। तो दोस्तों ये मल्टी लेवल जो मार्केटिंग है, ये जो नेटवर्किंग की बात की जाती है, ये कुछ नहीं है, ये केवल और केवल लोगों को बरगलाना, लोगों को धोखे में रखना और लोगों के अंदर एक लालच उत्पन्न करके उनको बेवकूफ़ बनाने की एक प्रक्रिया है, जिसके अंदर कुछ ऐसे लोग जो शातिर दिमाग के होते हैं वो इस कंपनी को स्टार्ट करते हैं और धीरे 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 अपने नीचे वो लोग जो बेरोजगार हैं, उन वो लोग बेचारे उधार में पैसा लाके ऐसे छोटे छोटे जो है बिजनेसेस के अंदर लगाने की कोशिश करते हैं, जिसमें कि उनको लालच दिया जाता है, इंड्यूस किया जाता है। दोस्तों आइए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये सिर्फ मैं नहीं कह रहा हूं दोस्तों, भारत के सर्वोच्च न्यायालय में Hon'ble Supreme Court के अंदर ऐसा ही मुकदमा गया, जब ऐसी कंपनी के मालिक को जिसने कि मल्टी लेवल जो मार्केटिंग MLM का जो है एक बिजनेस स्टार्ट किया था, उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ। उन्होंने उस मुकदमा जब दर्ज हुआ तो उनके खिलाफ चार्जेस फ्रेम किए गए लोअर कोर्ट ने। उन्होंने उसको सबसे पहले सेशन कोर्ट में चैलेंज किया, हाई कोर्ट में चैलेंज किया, लेकिन उनको रिलीफ नहीं मिला। और अल्टीमेटली दोस्तों वो सुप्रीम कोर्ट पहुंचे, माननीय सुप्रीम कोर्ट। और वहां पर सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा उन लोगों के लिए जिनका पैसा इसमें इन्वेस्ट था। दोस्तों आप सुन के हैरान रह जाएंगे, ऐसी सख्त और थिक कहते हैं एकदम सख्त जो टिप्पणी उसके अंदर की गई, उसको सुन के आपको लगेगा कि सच में ये एक बहुत बड़ा फ्रॉड है, जिसके अंदर की आदमी केवल और केवल केवल और केवल लालच के मारे आके फंस जाता है। आइए दोस्तों पढ़ते हैं, मैं आपको पढ़ के बताता हूं कि सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट में क्या लिखा हुआ है।
तो दोस्तों देखिए, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है Kuriachan Chacko and others versus State of Kerala, 10 July 2008। दोस्तों इसके पैरा नंबर 11 में के फर्दर हाई कोर्ट का एक पैराग्राफ जो सुप्रीम कोर्ट ने इसके अंदर रिट्रेट करा हुआ है, इसके अंदर बताया गया है, वो मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। The High Court also upheld the argument of prosecution that the scheme was a mathematical impossibility. दोस्तों इसमें बताया गया कि ये जो स्कीम है ये मैथमेटिकल इम्पॉसिबिलिटी है। जिस तरीके से आपको बरगलाया जाता है कि आप करोड़पति और अरबपति बन जाएंगे, ये ऑनेबल हाई कोर्ट की जजमेंट की मैं लाइनें पढ़ रहा हूं दोस्तों कि it is a mathematical impossibility that is not possible at all. The promoter of the scheme very well knew that it is certain that the scheme was impracticable and unworkable, making tall promises which the maker of the promises knew fully well that it could not work successfully. कि जो प्रमोटर्स होते हैं इन स्कीम्स के, उनको खुद ये पता होता है कि ये स्कीम कुछ नहीं है, it is a total fraud, impractical, but still वो ऐसा काम करते हैं कि जिससे वो इनोसेंट लोगों को इसमें फंसाते हैं। It could work for some time in that. जैसे दोस्तों एक बहुत ही फेमस, uh, सेइंग है इसमें जो ऑनेबल हाई कोर्ट ने, uh, के इस पैराग्राफ में कि Paul can be robbed to pay Peter, मतलब आप एक आदमी को लूटिए ताकि वो दूसरे को और उसे पे करते जाइए, फिर वो किसी को लूटेगा वो औरों को पे करता रहेगा। और ऐसे करते करते आगे क्या बोला, but ultimately there is a large number of Peter's. आप पॉल को देने के लिए पीटर्स को चीट कर, करते रहे और जब वो पिरामिड बना, जिस पिरामिड की इसमें बात की जाती है, तो बहुत सारे पीटर हो गए, बट पॉल कितने रह गए, पॉल बहुत कम रहे। तो इस तरीके से फ्रॉड उन सभी के साथ हुआ जो नीचे थे लोग। आगे देखिए दोस्तों, they will be left in lurch without any remedy as they would by then have been deceived and deprived of their money. तो दोस्तों अल्टीमेटली क्या बताया ऑनेबल हाई कोर्ट ने, जो कि सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट में ये पैराग्राफ लिखा हुआ है ऑनेबल हाई कोर्ट का, कि this is a total fraud, is a mathematical impossibility. आइए दोस्तों इससे भी इंपॉर्टेंट जो रूलिंग है Hon'ble Supreme Court ने जो ऑब्जर्व किया इसके अंदर, वो क्या कहते हैं। उन्होंने बताया the system is an inherently fragile system. अंदर से इनहेरेंटली शुरू से ही एक पूरा फ्रेजाइल एंड पूरा एक कमजोर सिस्टम है, which is unworkable, foolish, gullible and stupid persons. देखिए क्या तल्ख टिप्पणी है कि foolish, gullible and stupid person alone may fall for some scheme without carefully analysing the stipulations of the scheme. जो मूर्ख लोग हैं, वो ही ऐसी स्कीम्स में फंस जाते हैं, या जो लालची लोग होते हैं वो ऐसी, या जो स्टूपिड लोग होते हैं वो उसमें फंस जाते हैं। It would be totally erroneous to assume that the offense of cheating would not lie if the person deceived or gullible. लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे ये भी बोला कि अगर माना कि जो आदमी इन स्कीम्स के अंदर चला गया, जिसने पैसा लगा दिया, तो आप ये नहीं कहेंगे कि वो बुद्धू था, वो स्टूपिड था, तो इसके अगेंस्ट वो रेमेडी नहीं ले सकता, जबकि दोस्तों वो रेमेडी ले सकता है। The system and law has a duty to protect such victim of crime also. तो दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ बताया कि लोगों को इसके अंदर भी रेमेडी दी जाती है। तो दोस्तों अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप में से भी कोई लोग ऐसे किसी मॉडल के विक्टिम हैं, आपको चीट किया गया है, तो आप इसमें चीटिंग की धाराओं के तहत उस कंपनी और जिसने आपको उस कंपनी में जोड़ा और जो उस कंपनी के मालिक थे उन सब के खिलाफ मुकदमा दर्ज करा सकते हैं। और एक इंपॉर्टेंट चीज दोस्तों, आप ध्यान रखिएगा, अगर आप खुद भी ऐसे किसी मॉडल से जुड़े हुए हैं, ऐसे किसी नेटवर्किंग साइट से या ऐसे किसी नेटवर्किंग की कंपनी से जुड़े हुए हैं, तो हमेशा ध्यान रखिए दोस्तों, कभी भी आपके ऊपर गाज गिर सकती है। क्योंकि अगर ये कंपनी के दिन बंद होती है और कोई आपके खिलाफ शिकायत करने के लिए कोर्ट या पुलिस में चला जाता है कि इस व्यक्ति ने मुझे लालच दिया कि मैं केवल और केवल पंद्रह दिन के अंदर, एक महीने के अंदर, दो महीने के अंदर करोड़पति बन जाऊंगा, मेरे पास रोज जो है पचास हजार रुपये का चेक आएगा और इसने मुझे इंड्यूस करके मेरे से पैसे लेके इसमें इन्वेस्ट कराए। क्योंकि दोस्तों आप जानते हैं कि आप तो किसी के नीचे मेंबर बन गए, लेकिन कोई आपके नीचे मेंबर बने ना बने, it is not certain. हो सकता है कि आपको लगे कि नहीं मैं अपने नीचे मेंबर बना लूंगी, उस व्यक्ति के नीचे चेन बने ना बने, it is uncertain. तो दोस्तों ये कुछ नहीं है, this is nothing, ये कोई बिजनेस मॉडल नहीं है। बिजनेस का मीन्स कि इन्वेस्टमेंट करो, कोई प्रोडक्शन होगा, कोई सर्विसेज होगी, वो टेंजिबल भी हो सकती है, वो नॉन टेंजिबल भी हो सकती है, और उससे क्या होगा, प्रॉफिट आएगा, कंज्यूमर्स होंगे आपके। बट दोस्तों आपके इस जो मार्केटिंग मॉडल के अंदर कंज्यूमर कौन है, कौन है वो लोग जो आपके प्रोडक्ट को खरीद रहे हैं, जिससे प्रॉफिट आ रहा है, कंपनी ग्रो कर रही है। यहां पे ना तो कंज्यूमर है, ना कोई मैन्युफैक्चरर है, ना कोई प्रोड्यूसर है, तो फिर है कौन? इस मॉडल के अंदर कोई नहीं है। कुछ लोग जो इस कंपनी को स्टार्ट करते हैं वही लास्ट में सब फ्रॉड करते हैं, और उनको केवल और केवल, केवल और केवल, अभी आपने पढ़ा ना, Peter's चाहिए ताकि वो पॉल को उसके अंदर बेनिफिट मिलता रहे। तो दोस्तों ये है मार्केटिंग, multi level marketing की सच्चाई, उस नेटवर्किंग की सच्चाई जिसके अंदर अच्छा बोलने वाले, वाकपटुता वाले लोग आपको बेवकूफ बनाते हैं। आपको बड़े-बड़े होटल्स में बुलाया जाता है, हजारों की भीड़ होती है, मोटिवेशनल स्पीकर्स होते हैं जो बताते हैं multi level marketing बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी है, आपको ये मिलेगा, आपको एनर्जी मिलेगी, आप एंथुसियास्टिक हो जाइए, आप अपने नीचे मेंबर्स बनाइए, प्रोडक्ट खरीदिए। दोस्तों प्रोडक्ट तो आप खरीद लेंगे, लेकिन उस प्रोडक्ट का मार्केट में एग्जिस्टेंस क्या है? दोस्तों बड़ी-बड़ी कंपनीज है, डाबर है, यूनिलीवर है, पतंजलि है, इनके प्रोडक्ट्स हैं, लोग खरीद रहे हैं, इनका प्रोडक्शन हो रहा है, कंपनी को प्रॉफिट हो रहा है, जो इनके शेयर मार्केट के शेयर खरीद रहे हैं उन शेयर होल्डर्स को प्रॉफिट हो रहा है। लेकिन दोस्तों आपकी इस मल्टी लेवल मार्केटिंग में आज आप दस हज़ार रुपये लगाते हैं, दस हज़ार रुपये चला जाता है सीधा एक गर्म तवे के ऊपर एक पानी की बूंद के समान। और दोस्तों इसमें नुकसान होने वाला है आप लोगों को, जो आप इनोसेंट हैं, जिनको बरगलाया जाता है अलग-अलग तरीके के लोगों के अप्रोच करके। आपके कोई एक, और उसके अंदर सबसे बड़ी बात है कि आपका एक रिलेटिव खरीदेगा और अपने सभी रिलेटिव्स को मेंबर बनाने की कोशिश करेगा। तो आप खुद का तो नुकसान करते हैं, साथ में अपने साथ अपने दोस्तों का, अपने रिश्तेदारों का भी आप नुकसान करते हैं। तो दोस्तों मल्टी लेवल मार्केटिंग की इन लुभावनी बातों से कि आप करोड़पति बन जाएंगे, आपके पास बड़ी ऑडी गाड़ी होगी, आपके पास मर्सिडीज गाड़ी होगी, आपके पास बंगला होगा, आप पेरिस जाएंगे, लंदन जाएंगे, अमेरिका जाएंगे, कनाडा जाएंगे, दोस्तों इस तरीके के लालच में, ट्रैप में ना पड़ें। दोस्तों मेहनत करें। अगर आप बिजनेसेस में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप अच्छे बिजनेसेस में इन्वेस्ट कीजिए, जो बिजनेसेस मार्केट में चल रहे हैं उनके शेयर्स खरीद सकते हैं आप लोग, आप कोई नया बिजनेस खुद स्टार्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के तहत मैं आपको केवल और केवल यही बताना चाह रहा था कि इसके लीगल कॉम्प्लिकेशंस भी हैं, बिकॉज मल्टी लेवल मार्केटिंग में अगर आप किसी को चीटिंग करते हैं तो वो व्यक्ति आपके खिलाफ मुकदमा दर्ज करा सकता है। वो कंपनी के मालिक ज़रूरी नहीं है, कंपनी तो रिस्पॉन्सिबल है ही है, पर वो आपके खिलाफ भी करा सकता है। और आपके साथ अगर चीटिंग होती है, फ्रॉड आपको महसूस होता है, तो आप भी कंपनी में जिसने आपको इस मल्टी लेवल मार्केटिंग के अंदर मेंबर बनाया है, प्लस जो कंपनी है उसके अगेंस्ट आप कोर्ट में मूव या पुलिस स्टेशन में मूव कर सकते हैं। पर दोस्तों ignorance of law is no excuse. आपको पता होना चाहिए कि ये क्या हो रहा है। केवल और केवल लालच में आके आपको ये काम नहीं करना है। तो दोस्तों धन्यवाद मेरे से जुड़े रहने के लिए। आज इस मल्टी लेवल मार्केटिंग के ऊपर जो भी मैंने आपको चीज़ें बताई उसके रिलेटेड कुछ मुकदमे दर्ज हुए हैं, जो कि ये मैं आपको यहाँ पे शो कर रहा हूँ। साइबराबाद के थाने में इसमें मुकदमा दर्ज हुआ, कश्मीर से लेके कन्याकुमारी, राजस्थान से लेके कलकत्ता, उड़ीसा तक ऐसी कई कंपनियां हैं दोस्तों जो इस तरीके के काम कर रही हैं। बाद में उनके खिलाफ मुकदमे दर्ज हुए हैं, हजारों करोड़ों के दोस्तों मुकदमे दर्ज हुए हैं। तो दोस्तों आप बचे रहिए ऐसे मल्टी लेवल मार्केटिंग के जो एजेंट्स थे, जो आपको अपनी बातों में घुमाकर, अपनी चुपड़ी चुपड़ी प्यारी प्यारी बातों में घुमाकर आपको इस जाल में फंसाते हैं और बाद में आपसे पैसा लेकर उसको बांट लिया जाता है। तो दोस्तों धन्यवाद हमसे जुड़े रहने के लिए। इसी तरीके से आगे और हम आपको लीगल टिप्स देते रहेंगे नई नई चीज़ों के बारे में कि ऐसी क्या चीज़ें मार्केट में है जिससे कि आप लीगली फंस सकते हैं या आपको फंसाया जा सकता है। धन्यवाद दोस्तों हमारे साथ बने रहने के लिए। हमारे यूट्यूब चैनल Legal Sahaayta को आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, कमेंट कीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।